अक्टूबर के लेटर वीक्स में freight rates थोड़े नीचे आने शुरू ही हुए थे कि नवंबर के शुरुआती वीक्स में ही देखा गया है कि freight rates जो है वो फिर से ऊपर की तरफ जाने लगे हैं। According to Baltic dry index freight rates around sixteen percent पिछले कुछ वीक्स में ही ऊपर की तरफ चले गए हैं ऑलरेडी। बाल्टिक ड्राई इंडेक्स में आप लोगों को बता दूं दोस्तों, जो वर्ल्ड वाइड में जितने ड्राई बल्क कमोडिटीज़ की शिपिंग है उसको ट्रेस करता है, साथ में उनके freight prices को भी ट्रेस करता है। तो इसी इसी चार्ट को देखते हुए हम लोग बता सकते हैं कि जो नवंबर के शुरुआती कुछ वीक्स में जो freight rates है वो ऑलरेडी 16 परसेंट की तरफ ऊपर जा चुके हैं due to the new variant Omicron. Omicron एक नया वायरस का वेरिएंट जो कि अभी रिसेंटली साउथ अफ्रीका में डिस्कवर हुआ है, अफ्रीकन कंट्रीज में डिस्कवर हुआ है, उसके चलते freight rates जो है ऑलरेडी ऊपर की तरफ जाने शुरू हो चुके हैं। हम लोगों को जैसे ही लगने लगा था कि ये जो सारा का सारा shipping crisis है वो नीचे की तरफ जाने लगा है और चीज़ें नॉर्मलाइज होने लगी, ये नया वेरिएंट आते ही freight rates फिर से ऊपर की तरफ जाने शुरू हो चुके हैं। कई सारी कंट्रीज ने अपने पोर्ट्स पे फ्रेश रिस्ट्रिक्शन इंपोज करना शुरू कर दिए हैं और कई सारी कंट्रीज ने तो कंप्लीट ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस लगा दिया है साउथ अफ्रीकन और ये जो दूसरे अफेक्टेड कंट्रीज है अफ्रीका में जहाँ पे ये Omicron Virus मिला है वहाँ के लिए एक कंप्लीट ब्लैंकेट बैन सा लगा दिया है। कोई भी इंडिविजुअल आप बहुत सारी कंट्रीज जैसे कि यूएसए, यूके से इन पर्टिकुलर कंट्रीज में ट्रैवल नहीं कर पाएगा और वहाँ से कोई वापस यूके में भी नहीं आ पाएगा, एक्सेप्ट अगर वो यूके या यूएस का सिटीजन ना हो तो।
Australia and Indonesia are among countries to bar travellers from southern African nations where the variant was first reported.
इसके चलते पोर्ट्स में ऑलरेडी कंजेशन शुरू हो चुका है और freight रेट जो है क्रिम्बल करना शुरू हो चुके हैं। इंडिया की बात करें तो इंडिया अराउंड 12 परसेंट अपने मोबाइल और मोबाइल एक्सेसरीज अफ्रीकन कंट्रीज को एक्सपोर्ट करता है और ये बहुत चिंता की बात है कि अब जो है फिर से ये एक नया वेरिएंट आया है और फिर से shipping crisis जो है कहीं ना कहीं ऑन the horizon है कि फिर से ये चीज़ें और ज़्यादा वर्स्ट की तरफ ही जाएंगी, जो कि कुछ टाइम में बेटर होने की संभावना जताई जा रही थी। अगर बड़े इंपोर्टर और एक्सपोर्टर्स की बात करते हुए चले इंडिया में, तो उन्होंने ऑलरेडी अपने एक दो महीने का ऑर्डर जो है वो ऑलरेडी प्लेस कर दिया है in the terms of imports. Imports जो रॉ मटेरियल वो लोग बाहर से इंपोर्ट करते हैं, उन्होंने ऑलरेडी एडवांस में एक दो महीने का जो रॉ मटेरियल है वो प्लेस कर दिया है और वो चाहते हैं कि अगर आगे जाके कोई भी फ्रेट में पहले जैसा कोई सिनेरियो होए कि बहुत सारा कंजेशन हो रहा है, कंटेनर की अवेलेबिलिटी नहीं है, तो वो अपना एक बैकअप लेके चल रहे हैं। ऑलरेडी उन्होंने अपना काफ़ी सारा रॉ मटेरियल जो है वो ऑर्डर कर दिया है। और डब्ल्यू एच ओ ने भी ओमिक्रॉन वेरिएंट जो है इसको एक वेरिएंट ऑफ कंसर्न बताया, यानी कि ये जो दूसरे वेरिएंट है उससे ज़्यादा तेज़ी से स्प्रेड होता है और हो सकता है कि ये एक फोर्थ वेव के रूप में आए पूरे वर्ल्ड में और दूसरे कंट्रीज़ में ये फिर से स्प्रेड हो जाए और फिर से दूसरी कंट्रीज़ लॉकडाउन में चली जाए और पोर्ट्स लॉकडाउन में चली जाए, फैक्ट्रीज दोबारा बंद हो जाए। अवनीत सिंह मारवा जो कि चीफ एग्जीक्यूटिव हैं S S S P P L के, जो कि कोडैक और दूसरे बड़े बड़े ब्रांड्स के लिए मैन्युफैक्चरिंग करता है, उन्होंने ऑलरेडी अपना जो सारा का सारा मैन्युफैक्चरिंग है वो टुवर्ड्स टीवी शिफ्ट कर दिया है 32 और 49, क्योंकि उनको लगता है कि लॉकडाउन के दौरान ये जो टीवीज़ हैं ये ज़्यादा बिकती हैं, तो उन्होंने अपने सारे रिसोर्सेज उस तरफ ऑलरेडी शिफ्ट करना शुरू कर दिया है, जिससे कि हमें अंदाज़ा मिलता है कि ये जो सिनेरियो है शिपिंग और कंटेनर क्राइसिस का, ये आगे जाके वर्स ही होने वाला है। आगे आशंका ये जताई जा रही थी कि 2020 के मिड तक ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं नॉर्मलाइज हो जाएंगी, बट अब थिंक टैंक्स का ये मानना है कि ये जो सिचुएशन है कंटिन्यू करेगी 2023 तक, 2023 तक या उससे भी ज़्यादा। और चाइना की बात करते हुए चले तो चाइना अपनी जीरो टॉलरेंस पॉलिसी को इस बार भी लागू किए हुए है। उसने अपने बहुत सारे छोटे फीडर पोर्ट जो है वहाँ पे कंप्लीट लॉकडाउन ऑलरेडी अनाउंस कर दिया है। वहाँ के जो जितने पोर्ट मेंबर्स हैं, जितने भी लोग वहाँ पे काम करते थे वर्कर्स, उन लोगों को ऑलरेडी क्वारंटाइन में जाने के लिए बोल दिया है और उन लोगों को बोला है कि अगले चौदह दिन तक आप लोग क्वारंटाइन में रहेंगे और जैसे ही आप लोगों का सबके सारे के सारे लोग नेगेटिव पाए जाएंगे उसके बाद ही इन पोर्ट्स में ऑपरेशन शुरू हो जाएगा। अच्छा, वर्ल्ड के जो दस मेजर पोर्ट्स हैं उसमें से छः तो सिर्फ चाइना में ही है और उन छः के छः पोर्ट्स में ऑलरेडी चाइना ने बता दिया है कि जो भी शिप्स बाहर से आ रहे हैं उनको अराउंड सेवन वीक्स का आइसोलेशन देना, आइसोलेशन दिया जाएगा, यानी सेवन वीक्स तक उन लोगों को बाहर खड़ा रखा जाएगा, उसके बाद ही उनको डॉक करने की इजाज़त दी जाएगी चाइना के इन मेजर पोर्ट्स पे। वैसे तो जो मोस्ट ऑफ द कंट्रीज में फेस्टिव सीजन था वो कहीं ना कहीं अभी पीक पे नहीं है, बट हाँ क्रिसमस और न्यू ईयर का सीज़न था पास में, जिसके लिए कि अमेरिका में और दूसरे यूरोपियन कंट्रीज़ में काफ़ी ज़्यादा इंपोर्ट इस टाइम पे किया जाता था। बट ये Omicron Virus के चलते क्योंकि ऑलरेडी अमेरिका में port congestion ऑलरेडी अभी भी वैसा का वैसा बना हुआ है, वहाँ पे अराउंड टू टू हंड्रेड, डेढ़ सौ, दो सौ शिप्स ऑलरेडी बड़े बड़े उनके जो पोर्ट्स हैं जो कि आपके लॉन्ग बीच हैं उनके बाहर ऑलरेडी खड़े हैं और उसके ऊपर से ये जो नया वेरिएंट आया है इसके चलते चीज़ें और ज़्यादा वर्स होने वाली है। बट दूसरे मेजर कंट्रीज़ की बात करें तो फेस्टिव सीज़न ये नहीं था और जो लूनर न्यू ईयर है जो कि चाइना में फरवरी में मनाया जाता था वो भी पास में है। तो इन सारी चीज़ों को मिलकर ये जो डिले है ये बहुत ज़्यादा लंबा दिखाई दे रहा है, क्योंकि जो ऑलरेडी डिले है वो इस टाइम पे ज़्यादा होता है, क्योंकि लूनर न्यू लूनर न्यू ईयर जो है चाइना का वो भी पास में होता है, तो इस टाइम पे थोड़ा रश उस वजह से ज़्यादा होता है। तो अगर ये पोर्ट में अभी से ही लॉकडाउन होने शुरू होते हैं चाइना में तो ये कहीं ना कहीं कंटिन्यू करने वाले हैं लूनर न्यू ईयर तक, यानी फरवरी तक, और फरवरी के मिड में ही जाके ये चीज़ें कहीं ना कहीं थोड़े से खुलने लगेंगी, क्योंकि चाइना ने ऑलरेडी अनाउंस कर दिया है कि वो इस बार भी अपनी जीरो टॉलरेंस पॉलिसी को कंटिन्यू करेगा पिछली बार की तरह, और किसी भी तरह से वो इस वायरस को अपनी कंट्री में एंटर नहीं करने। तो दोस्तों ये मेरा टेक था, ये मेरा थोड़ा सा छोटा सा एक एनालिसिस था शिपिंग के ऊपर और freight rates के ऊपर, जो कि आने वाले टाइम में कहीं ना कहीं वर्स की तरफ जाने वाले हैं। और मैं अपनी पर्सनल एक्सपीरियंस की बात करूँ तो फेडेक्स ने ऑलरेडी दिल्ली के पोर्ट्स, दिल्ली मैं दिल्ली में कस्टम क्लियरेंस कराता हूँ, तो दिल्ली के पोर्ट में ऑलरेडी फेडेक्स ने जो है शिप अफ्रीकन कंट्रीज़ के लिए शिपमेंट लेने से मना कर दिया है। मेरी बहुत सारी शिपमेंट्स थी जो अफ्रीका में जाती थी रेगुलर बेसिस पे, मैं अब फेडेक्स से उन चीज़ों को नहीं बेच पा रहा हूँ, क्योंकि फेडेक्स थोड़ा सा आप लोगों को पता ही है थोड़ा सा चीपर उनका फ्रेट रेट होता है। तो फेडेक्स ने ऑल टुगेदर मना कर दिया है कि हम अफ्रीका में कोई भी शिपिंग नहीं करेंगे इस टाइम पे, कोई भी शिपमेंट अफ्रीका के लिए एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो फेडेक्स ने ऑलरेडी चीज़ें स्टार्ट कर दिया है, धीरे धीरे दूसरे बड़ी बड़ी शिपिंग कंपनीज में एयरलाइंस भी इनको फॉलो करेंगी। तो अगर आप लोग अफ्रीका से इंपोर्ट या एक्सपोर्ट करते हैं तो इन चीज़ों को ध्यान में ज़रूर रखिए, क्योंकि आगे जाके चीज़ें बहुत ज़्यादा वर्स होने वाली है। तो उसके अकॉर्डिंग ही अपनी चीज़ों को प्लान करें। अगर आपको इंपोर्ट करते हैं तो एडवांस में अपने रॉ मटेरियल को इंपोर्ट कर रहे हैं एक दो महीने के लिए, जो कि ये बड़ी कंपनीज ऑलरेडी करना शुरू कर चुकी है। अगर और अगर आप लोग एक्सपोर्ट करते हैं इन कंट्रीज़ में तो आप अपने जो बायर है उनसे बात करिए और अकॉर्डिंगली चीज़ों को प्लान करिए। तो ये था मेरा टेक Omicron Virus के ऊपर और इसके जो इफेक्ट्स होने वाले हैं फ्रेट रेट्स के ऊपर। वीडियो कैसा लगा है नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।